AstraZeneca जो कि एक UK based pharmaceutical company है, जिसको हम covid19 की vaccine के लिए बहुत कॉमनली जानते हैं, उसने कोर्ट में ये एक्सेप्ट किया है कि उसकी बनाई हुई vaccine से एक बहुत ही जानलेवा बट रेयर कंडीशन होती है, जिसका नाम है TTS, thrombotic thrombocytopenic syndrome. और जब से ये खबर सामने आई है, social media में कई तरह के rumours और कंट्रोवर्सीज घूम रहे हैं। मुझे भी मेरे friends, फैमिली मेंबर्स के, मेरे पेशेंट्स के, मेरे दोस्तों के कॉल्स आ रहे हैं ये पूछने के लिए कि कहीं हमें भी तो हार्ट अटैक, स्ट्रोक या TTS का रिस्क बढ़ नहीं जाएगा, क्योंकि हमने भी ये vaccine ली हैं। उनकी तरह आपने और मैंने भी और हमारे साथ साथ 1.6 बिलियन लोगों ने इस पूरी दुनिया में covid19 की ये vaccine ली है। तो ये ऑब्वियस बात है कि हम सब जानना चाहेंगे कि इसके पीछे का सच क्या है। क्या सचमुच हम खतरे में हैं? क्या हमने ये vaccine लेके बहुत बड़ी गलती तो नहीं कर दी? आखिर ये thrombotic thrombocytopenic syndrome है क्या? और क्या ये पहली बार covid19 की इस vaccine के कारण ही हमारे सामने आया है? हम कैसे पता कर सकते हैं कि हम खतरे में हैं या नहीं? अगर आपने भी AstraZeneca की covid19 vaccine ली है तो आपके मन में भी ये सवाल आ रहे होंगे। तो इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं इन सभी सवालों का जवाब आपको देने वाली हूँ। इसको ध्यान से अंत तक देखेंगे तो इस प्रॉब्लम से जुड़ी आपकी जो भी अनसर्टेनिटी है, डर है आपके अंदर, वो सब खत्म हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube चैनल में जिसका नाम है My Expert Doctor. मैं आपके साथ हूं आपकी Health guide Doctor Shalini Singh Salunke, और हम आज बात करने वाले हैं AstraZeneca covid19 vaccine और उससे हमारी सेहत पर क्या खतरनाक असर पड़ सकता है इसके बारे में। तो दोस्तों, जब covid19 अपने पीक पे था 2020 के आसपास, तो एक vaccine मार्केट में आई थी जो एक उम्मीद की किरण की तरह थी, जो हमें covid19 के इन्फेक्शन से, उससे होने वाली जानलेवा खतरे से बचा सकती थी। उसका नाम था AstraZeneca covid19 vaccine और covishield. ये एक एडिनो वायरस वेक्टर बेस्ड vaccine थी। WHO के हिसाब से बताया गया था कि इस vaccine को लगाने के बाद 77 से 90% रिस्क कम हो जाता है सीवियर covid19 इन्फेक्शन का, जिसके कारण मॉर्टेलिटी रेट बहुत ही कम हो जाता है, मृत्यु दर बहुत कम हो जाता है। तो इसलिए इस vaccine को एक्सेप्ट किया गया और बहुत सारी कंट्रीज ने इसको अपनाया, अपने अपने देशों में covid19 vaccine की के शॉट्स अपने जनता को दिए ताकि covid19 से होने वाले जानलेवा खतरे को हम कम कर पाए। और ये बहुत हद तक सक्सेसफुल भी था। बट 2021 के अर्ली फेज में एक और न्यूज सामने आने लगी जिसमें यह कहा जा रहा था कि covid19 AstraZeneca vaccine के साथ कुछ साइड इफेक्ट्स जुड़ा हुआ है, एक खतरनाक जानलेवा साइड इफेक्ट जिसका नाम था TTS।
साइंटिस्ट ने इसके बारे में स्टडी की और मालूम किया कि इसका प्रिवेलेंस जो है वो एक मिलियन लोगों में सिर्फ सात लोगों को होता है, जबकि दूसरी तरफ covid19 से सीवियर इन्फेक्शन और डेथ होने का रिस्क एक मिलियन पॉपुलेशन में एक हजार से ज्यादा लोगों को था। तो दुनिया भर के साइंटिस्ट्स ने, Health ऑर्गेनाइजेशंस ने, Health मिनिस्ट्रीज ने इसका बेनिफिट ज्यादा है कंपेयर टू इट्स रिस्क ये समझा और इसीलिए इस वैक्सीनेशन को कंटिन्यू किया। जी हाँ, तीन साल पहले भी हमें ये बात मालूम थी कि covid19 AstraZeneca vaccine से एक रेयर कंडीशन एसोसिएटेड है। तो ये बात कोई नई नहीं है, सिर्फ इतना है कि उस समय हमारे पास और भी बहुत सारे इम्पॉसिबल और डिफिकल्ट सिचुएशन थी, इसलिए इस पे बहुत ज्यादा लोगों ने ध्यान नहीं दिया और बात भी नहीं किया। तो चलिए अब ये समझ लेते हैं कि TTS एक्चुअली क्या प्रॉब्लम है और एक्चुअली क्या ये इतनी डेंजरस है, लाइफ थ्रेटनिंग है, और क्या ये सिर्फ covid19 vaccine के साथ ही एसोसिएटेड है। TTS मतलब थ्रोम्बोटिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिक परप्यूरा एक रेयर ब्लड डिसऑर्डर है जिसमें कि आपके जो ब्लड, छोटी-छोटी ब्लड वेसल्स होती हैं उसमें क्लॉट्स बनने लगते हैं जिसको हम थ्रोम्बोसिस बोलते हैं। उसके कारण प्लेटलेट का रिडक्शन होता है आपकी बॉडी में जिसको हम थ्रोम्बोसाइटोपिनिया बोलते हैं। ये प्रेजेंट कैसे करता है? न्यूरोलॉजिकल साइंस एंड सिम्टम्स दिख सकते हैं, झटका आना, बेहोशी आना, इस तरह की प्रॉब्लम, स्ट्रोक, हार्ट अटैक्स की प्रॉब्लम हो सकती है, फीवर, किडनी डैमेज हो सकता है, बॉडी के कुछ पार्ट्स में हेमरेज हो सकता है। इस तरह की कुछ चीजें आपको देखने को मिलेंगी TTS के सिम्टम्स के तौर पे। देखा जाए तो TTS एक बहुत ही जानलेवा कंडीशन है, अगर इसका इलाज न हुआ तो मोर्टेलिटी, मोर्टेलिटी रेट या मृत्यु दर बहुत ज्यादा है। पर अगर टाइमली इसका डायग्नोसिस हो गया और इसका इलाज किया गया प्लाज्मा फेरेसिस से, आईवी इम्यूनोग्लोबुलिन से या स्टेरॉइड से, तो काफी हद तक मोर्टेलिटी रेट को कम किया जा सकता है। अब आप लोग को एक बहुत इंटरेस्टिंग जानकारी देती हूँ। टीटीपी ये कंडीशन जो है आज से लगभग 100 साल पहले 1924 में एली मॉस्कोविच नाम के एक Doctor ने आइडेंटिफाई की थी एंड डिस्क्राइब किया था। तब से लगभग लगभग 2 से 3 केसेस पर मिलियन पॉपुलेशन यही इसका प्रेवलेंस रहा है। मतलब ये एक रेयर कंडीशन होती है। और एक मजेदार बात बताती हूँ, इस पूरे केसेस में 80% से ज्यादा केसेस जो है वो अक्वायर्ड होते हैं, मतलब जन्म से नहीं होते, ये किसी ना किसी दवाइयों के या वैक्सीन के या ड्रग्स के सेकेंडरी रिएक्शन के तौर पर हमारी बॉडी में डेवलप होते हैं। कौन-कौन सी एग्जाम्पल्स होते हैं मेडिसिन के? तो जेमसिटाबिन, माइटोमाइसिन, ये जो कि एंटी कैंसर ड्रग्स हैं, या बहुत कॉमनली यूज क्लोपिडोग्रिल, टिक्लोपिडिन जो कि एंटीप्लेटलेट्स हैं, उनको कंज्यूम करने से भी टीटीपी हो सकता है। अब आप सोचेंगे कि ये ड्रग्स तो हम कॉमनली यूज करते हैं। जी हाँ, ये ड्रग्स आज भी मार्केट में यूज होती है डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि इनसे भी टीटीपी हो सकता है।
और वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर भी बेनिफिट ज्यादा है कंपेयर टू रिस्क, जो सेम covid19 vaccine के साथ में था। और जब हम इस टॉपिक पर डिस्कशन कर ही रहे हैं तो covid19 vaccine के अलावा भी और भी वैक्सीन्स हैं जिनसे कि टीटीपी हो सकता है। For example influenza vaccine, H one N one vaccine, pneumococcal vaccine, anti rabies या रैबीज की जो वैक्सीनेशन होती है, इनसे भी टीटीपी होता है और ये नोन कॉजेज है। पर फिर भी आज भी इन वैक्सीन को यूज किया जाता है और ये बहुत कामगर भी साबित होती हैं क्योंकि इनका बेनिफिट ज्यादा है compare to risk that they pose. तो आइए अब फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं, समराइज कर लेते हैं जो अभी तक हमने इस कंडीशन के बारे में समझा है। पहली चीज, ये कोई नई बीमारी नहीं है, एक सेंचुरी पहले इसका डिस्कवरी हो चुकी है और आज भी हम इसके बारे में बहुत पहले से जानते हैं। दूसरा, covid19 vaccine के अलावा बाकी और भी ड्रग्स एंड वैक्सीन्स हैं जिससे टीटीपी हो सकती है और वो सेफली आज भी मार्केट में यूज हो रही हैं। फैक्ट नंबर 3, covid19 से होने वाली टीटीपी एक बहुत ही रेयर कंडीशन है। फैक्ट नंबर 4, अगर टाइम से इसको डायग्नोज कर लिया जाए तो इसकी जान भी बचाई जा सकती है। Fact number 5, scientist, health organisations और Health मिनिस्ट्रीज और बाकी Health पर्सनल्स जो हैं उन लोगों ने ऑलरेडी इसको, इसका रिस्क और बेनिफिट का जो रेशियो है वो आइडेंटिफाई कर लिया है, समझ लिया है और तभी हम सबको ये इंजेक्शंस लगा है। तो इसीलिए इस इंजेक्शन को लगाने में हमने कोई गलती नहीं की है। तो चलिए अब क्वेश्चन ऑफ द मोमेंट की तरफ जाते हैं। क्या हमें astrazeneca covid19 vaccine से होने वाले साइड इफेक्ट TTS के बारे में डरना चाहिए अगर हमने वैक्सीन ली है तो? तो सबसे पहली बात, astrazeneca covid19 vaccine से होने वाली TTS जो कंडीशन है ये 1 मिलियन लोगों में से सिर्फ 7 लोगों को ही होती है, तो मतलब ये बहुत रेयर प्रॉब्लम है। उसकी अपेक्षा अगर देखा जाए तो diabetes, obesity, heart problem, cancer, ये सारी जो प्रॉब्लम है इनका रेशियो बहुत ज्यादा है, इसका इंसिडेंस बहुत ज्यादा है और ये उतनी ही जानलेवा है। तो अगर आपको डरना है तो इन बीमारियों से डरिए, उस बेचारी वैक्सीन से होने वाली प्रॉब्लम को अभी आप छोड़ दीजिए। बड़ी प्रॉब्लम्स ये हैं। सेकेंड पॉइंट, हम ये बात जानते हैं कि covid19 vaccine के कारण जो TTS की प्रॉब्लम है ये वैक्सीन के शॉट्स लेने के 4 से 6 हफ्ते या 8 हफ्ते बाद ही होती है। हम में से मैक्सिमम लोगों ने ऑलरेडी 2-3 साल पहले ये वैक्सीन ले रखे हैं। तो अगर अब तक हमको ये प्रॉब्लम नहीं हुई है तो आप निश्चिंत रहिए, आगे भी ये प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। हाँ, अगर फिर से आपने covid19 के वैक्सीन के शॉट्स लिए तो एक अलग पॉसिबिलिटी है। सो आई होप अब आप सब कुछ समझ चुके हो। अगर आपने covid19 के टाइम पे वैक्सीन लिए हैं तो आप बिल्कुल डरिए मत, निश्चिंत रहिए, ऐसा कुछ भी उल्टा सीधा आपके साथ नहीं होगा अगर अब तक नहीं हुआ है तो। एंड इनफैक्ट आपको खुश होना चाहिए कि आपने अपनी उस टाइम पर वैक्सीन लेके आपने अपनी और अपने आसपास के लोगों की जान बचाई है। सो प्राउड फील करो, हैप्पी फील करो, डरो मत। और हमेशा एक बात याद रखना कि वैक्सीन्स और मेडिसिन चाहे कोई भी होंगी, इनके कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट्स जरूर होंगे। किसी के कम होंगे, किसी के ज्यादा होंगे, बट 100% सेफ कोई वैक्सीन और मेडिसिन नहीं है।
आपको कभी भी कोई Doctor या Health पर्सनल अगर कोई मेडिसिन या vaccine प्रिस्क्राइब करेगा तो वो आपको ये देख के ही प्रिस्क्राइब करेगा कि आपको एक्चुअली उसकी जरूरत है कि नहीं और वो आपके लिए बेनिफिट ज्यादा और रिस्क कम वाला रेशियो है कि नहीं, अदरवाइज वो आपको नहीं देगा। तो आप सेफ रहोगे, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। एक बार फिर ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ हम आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।